आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन, हमारा प्रश्न दिया हुआ है, यदि द्विघात समीकरण ए एक्स स्क्वायर धन बी एक्स धन सी बराबर जीरो के मूलalpha एवंbeta वास्तविक और विपरीत चिन्ह के, ठीक है, इसमें विपरीत चिन्ह के बोला, इस पे ध्यान देंगे, तो समीकरणalpha एक्स माइनस बीटा का होल स्क्वायर धन बीटा एक्स माइनस alpha का होल स्क्वायर बराबर जीरो के मूल है। ठीक है, हमसे पूछा गया है कि अगर ए इस समीकरण के मूलalpha बीटा हैं जो कि वास्तविक भी हैं और विपरीत चिन्ह के भी हैं, तो समीकरण इस समीकरण के मूल क्या होंगे, हमसे ये पूछा गया है। ठीक है, तो चलिए हम सबसे पहले अपना समीकरण लिख लेते हैं। तो हमारा समीकरण है ए एक्स स्क्वायर धन बी एक्स धन सी बराबर जीरो। ठीक है, इसके मूल क्या है, अल्फा और बीटा है। तो हम देख लेते हैं कि मूलों का योगफल जो क्या होता होगा, तो मूलों का योगफल बराबर होता है अल्फा धन बीटा बराबर क्या होगा, माइनस का बी बटा का ए। ठीक है, ये हो जाएगा। और मूलों का गुणनफल होगा हमारा सी बटा का ए, और ये हमारा अमान्य होगा क्योंकि हमसे कहा गया है प्रश्न में कि जो मूल हैं वो विपरीत चिन्ह के हैं, मतलब कि अगर ये प्लस है तो ये ऋणात्मक होगा, तो अगर इन दोनों का अगर हम गुणा करेंगे तो ये भी हमारा ऋणात्मक आना चाहिए पूरी संख्या, तो ये नहीं आया है इसलिए ये अमान्य है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अब हम। ठीक है, तो देखो, तो हो जाएगा अब हमारा ए ए एक्स स्क्वायर धन बीटा स्क्वायर माइनस का दो एक्स बीटा धन बीटा एक्स स्क्वायर धन अल्फा स्क्वायर माइनस का दो अल्फा एक्स बराबर का जीरो। ठीक है, आगे इसको हम हल करते हैं तो हमारा हो जाएगा यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा ए एक्स स्क्वायर धन ए बीटा स्क्वायर माइनस दो अल्फा बीटा, ये अल्फा है, ठीक है, दो अल्फा बीटा एक्स धन बीटा एक्स स्क्वायर धन बीटा अल्फा स्क्वायर माइनस का दो अल्फा बीटा एक्स बराबर का जीरो। ठीक है, ये हो जाएगा हमारा। अब देखो, अब यहाँ पे जिसके पास एक्स स्क्वायर है उसको एक साथ कर लेंगे, जिसका एक्स है उसको एक साथ कर लेंगे और और सबको एक साथ कर लेंगे। तो हमारा हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा ये अल्फा है, ठीक है, अल्फा धन बीटा का गुणे एक्स स्क्वायर यहाँ पे देखो है और यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे है दो अल्फा बीटा एक्स और यहाँ पे भी है दो अल्फा बीटा एक्स, इनके सामने ऋण है तो ऋण लगा देंगे। उसके बाद इन दोनों को अगर जोड़ेंगे तो हमारा हो जाएगा चार अल्फा बीटा एक्स धन हो जाएगा हमारा अल्फा बीटा का स्क्वायर धन बीटा अल्फा का स्क्वायर, ठीक है, बराबर का जीरो। फिर देखो अगले स्टेप में अल्फा धन बीटा एक्स स्क्वायर माइनस का चार अल्फा बीटा एक्स धन, यहाँ पे क्या करेंगे हम, यहाँ पे हम यहाँ पे हम अल्फा बीटा को कॉमन ले लेंगे तो हो जाएगा हमारा अल्फा धन बीटा बराबर का जीरो, ठीक है। अब देखो आगे आगे क्या होगा, यहाँ पे हमारा, अब हम अगर इसका हम मूलों का गुणनफल निकालते हैं तो हो जाएगा अल्फा डैश गुणे बीटा डैश बराबर सी बटाए सी है हमारा अल्फा बीटा कोष्टक में अल्फा धन बीटा बटे ए है हमारा अल्फा धन बीटा, तो हो जाएगा हमारा ये, ये यहाँ भी ऊपर और नीचे सेम है तो यह कट जाएगा तो ये हो जाएगा हमारा अल्फा बीटा, ठीक है। अब देखो अब हम इसका विविधकर निकालते हैं, ठीक है, इसका क्या निकालते हैं, इसका अब हम विविधकर निकालते हैं तो हमारा विविधकर क्या हो जाएगा, देखो अगर हम इसका विविधकर निकालेंगे तो हमारा विविधकर हो जाएगा डी बराबर क्या होता है बी स्क्वायर माइनस का चार ए सी, तो बी है हमारा चार अल्फा बीटा माइनस का चार अल्फा बीटा, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा सोलह alpha square beta square minus का चार अल्फा बीटा कोष्टक में अल्फा धन बीटा, ये हो गया सी और ए है हमारा अल्फा धन बीटा, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा सोलह alpha square beta square minus चार अल्फा बीटा और अल्फा धन बीटा का होल स्क्वायर, ठीक है, ये हो गया हमारा। अब आगे देखो यहाँ पे कहा गया है प्रश्न में कि जो अल्फा बीटा है ये दोनों एक दूसरे के बिल्कुल अलग साइन है, मतलब कि इनके जो चिन्ह हैं अगर एक धनात्मक है तो दूसरा ऋणात्मक होगा, इसलिए यहाँ पे हमारा धन हो जाएगा क्योंकि यहाँ इन दोनों का गुणा किया गया है, ठीक है। तो इससे हम हमारा क्या निष्कर्ष निकलता है, इससे हमारा निष्कर्ष निकलता है कि जो हमारा विविधकर है डी है वो हमेशा जीरो से बड़ा होगा, ठीक है।
और अगर हमारा विविधकर जीरो से बड़ा होगा तो जो हमारे मूल होते हैं, हमारे मूल वास्तविक होते हैं, ठीक है, वास्तविक होते हैं, हमारे मूल वास्तविक होते हैं, ठीक है। अब और मूल अगर वास्तविक होंगे और क्या होंगे, और मूल एक दूसरे के विपरीत चिन्ह के भी होंगे, ठीक है। तो अतः हमारा कौन सा विकल्प सही होगा? अतः हमारा विकल्प तीसरा वास्तविक एवं चिन्ह में विपरीत सत्य होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।